दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से long term shares LTS में स्वागत है। 2025 का अगर हम लक्ष्य रखें कि हमें यदि अमीर बनना है, यानी कुछ अच्छा खासा पैसा कमाना है, भले ही आज जो कुछ भी हम कमा रहे हैं, हमारे पास कोई पोर्टफोलियो है या नहीं है, कुछ शेयर्स हैं या नहीं हैं, लेकिन यदि आज देरी ना करते हुए इस बात को समझ जाएं तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में आपके पास इतनी सफिशिएंट धनराशि हो जाएगी कि फिर आप निर्णय ले सकते हैं कि किस दिशा में मार्केट में आपको इन्वेस्ट करना है। सबसे पहले हम शुरुआत कर रहे हैं एनडीए वर्सेस इंडिया, यानी कि जो ऑलरेडी एक गवर्नमेंट है पिछले 2014 से। देखिए, जो भी गवर्नमेंट आए, मान लीजिए वर्तमान जो गवर्नमेंट आती है तो मोस्टली अगर देखा जाए जो सेक्टर्स हैं, जो ऑलरेडी स्कीम्स चल रही हैं, उनमें कोई फेरबदल ज़्यादा नहीं होगा। जो भी है उसमें थोड़ा सा घटी बढ़ोतरी की जाएगी। बाकी जो उनकी स्कीम्स हैं या जो भी उनकी पॉलिसीज़ हैं उनमें थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सीधे कुछ बहुत ही सारी चीज़ें चेंज हो जाएं। रही बात अगर ये गवर्नमेंट आती है तो हो सकता है कि हमें नज़र रखना है कि किन-किन जगहों पे परिवर्तन हो सकता है, जैसे एफडीआई हो गया, जैसे आरबीआई हो गया, जैसे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स में किसी प्रकार कोई चेंजेस तो नहीं हो रहे हैं, उस चीज़ के लिए भी प्रिपेयर रहना है। साथ ही जो पीएसयू Stocks इस समय उड़ रहे हैं, काफ़ी अच्छा खासा गेन बना के दिए। हमने भी कुछ पीएसयू Stocks के बारे में चर्चा की थी डिविडेंड वाले, इतनी अपेक्षा नहीं की थी इतनी तेज़ से भाग जाएंगे, जैसे आईआरएफसी हो गया, आरवीएनएल हो गया या कुछ और कंपनियां थी, लेकिन अच्छा रिटर्न लोगों को बना के दिए, तो अच्छी बात है अगर पब्लिक कमा रही है। तो दोनों में से जो भी गवर्नमेंट आए, अगर पूर्ण बहुमत पे आती है, मान लीजिए कि ये अलायंस आता है या ये पूर्ण बहुमत पे आती है, तो मुझे लगता है कि ये गवर्नमेंट आती है तो बहुत ज़्यादा चिंतित होने की आवश्यकता नहीं। ये गवर्नमेंट भी आती है थोड़ा सा, क्योंकि इतने वर्षों के बाद कोई गवर्नमेंट चेंज हो रही है, तो हमें उसके हिसाब से अपने को प्रिपेयर करना पड़ेगा, अलर्ट रहना पड़ेगा। बाकी जो गवर्नमेंट आए, देखिए हमें उनके हिसाब से ही काम करना है। हमें तो हमें share bazaar देखना है कि हमें पैसा कहाँ से बन सकता है, कौन से सेक्टर में कहाँ अपॉर्चुनिटी दिख रही है, इस पे नज़र रखना है, बजाय हम पॉलिटिक्स में जाएं। तो ये जो इलेक्शंस हैं 2024 में है और साथ ही 2024 में यूएस के इलेक्शंस भी हैं, जो मेजर कंट्री है जहां से ज़्यादा पैसा बहता है। तो 2024 में दोनों जनरल इलेक्शंस निपट जाएंगे, चाहे भारतवर्ष के हों चाहे यूएसए के हों। अपेक्षा की जा रही है कि अगर ये रेट ऑफ इंटरेस्ट घटाएंगे तो आरबीआई भी रेट ऑफ इंटरेस्ट घटाएगी। उससे क्या होगा कि मार्केट में थोड़ा सा कैश का फ्लो आएगा, सस्ता ब्याज मिलेगा लोगों को, तो थोड़ा सा और ज़्यादा वो पैसा लेके अपने व्यवसायों में, अपने पर्सनल कार्यों में, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से, शॉपिंग के माध्यम से, मतलब बाजार में पैसा आएगा, मार्केट में पैसा आएगा, तो थोड़ा तेज़ी भी बढ़ेगी। तो ब्याज दरों की समस्याएं भी 2024 तक में मुझे ऐसा लगता है कि समाप्त हो जानी चाहिए, घटना चाहिए कुछ, ताकि मार्केट में लिक्विडिटी बनी रहे 2025 से पहले। तो हमें करना क्या है, तो ये समझ गए हम कि कोई भी गवर्नमेंट आती है तो हमें उस चीज़ के लिए तैयार रहना है। अब हम किस तरीके से निवेश करें, किस प्रकार से निवेश करें ताकि हम बड़ा पैसा बना सकें। तो ये जो समय है, इस समय पैनिक करने के लिए या फिर कौन सा स्टॉक लें, कोई ऐसा स्टॉक बता दीजिए हम इसको ले लें उसको ले लें हमारा पैसा बन जाए, बिल्कुल इस चीज़ में मत पड़िए। एक तरीके का ट्रेडिंग ही है, सट्टेबाजी है कि कौन सा स्टॉक ले लें जो 50% बढ़ जाए छः महीने में, जो एक साल में बढ़ जाए, कोई माइक्रो कैप बता दीजिए, कोई स्मॉल कैप, बिल्कुल भी नहीं, उस चक्कर में मत पड़िए। सबसे बेस्ट तरीका, आपको यदि कम नॉलेज है तो हमारे चैनल के कुछ पास्ट के वीडियोस देखिए, कुछ प्लेलिस्ट में भी चले जाइए। हमने बाकायदे कोई भी कंपनी बताते हैं तो उनके व्यवसायों को लेकर ज़रूर आपको बताते हैं कि करती क्या है। तो आपको मालूम पड़ता है कि हाँ फला प्रोडक्ट है, अच्छा ये कंपनी का है, इसका शेयर प्राइस ये है, वैल्यूएशन क्या है, सारी चीज़ें हम बताते ही बताते हैं। तो हमने यहाँ पे देखिए पाँच टंकियाँ बना रखी हैं जो कि अलग-अलग सेक्टर्स की हैं, जैसे एफ एम सी जी हो गया, एफ एम ई जी हो गया, आई टी हो गया, केमिकल हो गया, बैंक हो गया। एफ एम सी जी मतलब फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, यानी कि जो जैसे आई टी सी कंपनी हो गई, ब्रिटानिया हो गई, एच यू एल हो गई, नेस्ले हो गई। लेकिन आपको किस तरीके की कंपनी का चुनाव करना है, आपको छोटी कंपनी स्मॉल कैप की, ताकि आपको बढ़िया रिटर्न एक शॉर्ट टर्म में भी मिल सके। तो एफ एम सी जी में जनरली जो अच्छी कंपनियां या तो बहुत ही बड़ी लार्ज कैप की कंपनियां बन गई हैं, या फिर कुछ न्यू लिस्टेड कंपनियां जो छोटी कंपनियां हैं, जैसे कि आप बेक्टस फूड समझ सकते हैं, या फिर बीकाजी समझ सकते हैं, या फिर माइक्रो कैप में बहुत सारी छोटी-छोटी अन्नपूर्णा या फिर श्रीवरी ऐसा कुछ है जो आटा वाटा दाल वाल मसाले वसाले बनाती हैं, तो न्यू लिस्टेड कंपनियां हैं, तो वो थोड़ा ज़्यादा रिस्की हो जाती है। तो मध्यम साइज़ की जो दस हज़ार के आसपास करोड़ की जो मार्केट कैप वाली हैं वो हो जाती हैं बेक्टस फूड, बीकाजी नमकीन्स, मिठाई, स्वीट्स। दिवाली भी आ रही है तो इनकी भी अच्छी खासी कमाई होगी। तो दुनिया में कहीं भी युद्ध चलता रहे, कुछ भी होता रहे, खाने पीने की डिमांड हमेशा बनी रही, क्योंकि पेट को तो भूख लगती है, तो ये कंपनियां चलती रहेंगी कुछ भी हो जाए देश दुनिया में। उसके बाद अगर देखा जाए ग्रोथ वाली यदि कंपनियां हैं, जैसे कि बहुत सारा भारतवर्ष में इंफ्रास्ट्रक्चर हो रहा है, विदेशों में भी हो रहा है, तो वहाँ पे जो डिमांड है जैसे कि वायर्स, केबल्स, फैन, गीजर, जो घरों में बहुत सारे सामान लगते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स वायर्स से लेके एलईडी लाइट्स तक, है ना, तो ये छोटे-छोटे स्विच बोर्ड्स हो गए आपको, fast moving consumer electronic goods जो आ जाता है एफ एम सी जी के अंदर का, जैसे बड़ी कंपनियां हैं, जैसे हैवेल्स देखेंगे, अगर आप 10 साल में देखेंगे हैवेल्स का रिटर्न तो करीब करीब आपका पैसा 10 टाइम्स कर दिया, 25-26% के आसपास का सी ए जी आर निकल के आ रहा है, लेकिन वो अभी काफ़ी बड़ी मार्केट कैप की हो गई है। इसी प्रकार से अगर देखा जाए तो पिछले 3-4 साल में जो लिस्ट हुई पॉलीकैब इंडिया, जिस पर हम शुरू से वीडियो बनाते रहे, 6-7 गुना हो चुकी है, वो भी वो हैवेल्स से भी बड़ी मार्केट कैप की हो गई है। और वैल्यूएशन वाइज भी देखा जाए तो अन्य कंपनियों से वो सस्ती है। इसी प्रकार से अभी न्यूली लिस्टेड कंपनी है एक आर आर काबिल, या फिर पहले की लिस्टेड कंपनी है पुरानी जो है फिनोलेक्स केबल, इन सब के भी जो प्रोडक्ट्स है कहीं ना कहीं, जैसे कि अब आर आर काबिल का है वो भी एलईडी बल्ब्स, फैंस, ये सारी चीज़ें वायर्स एंड केबल्स बनाती है। थोड़ा सा वैल्यूएशन वाइज वो महंगी है, लेकिन आपको प्रतीक्षा करना पड़ेगा जो नेक्स्ट क्वार्टर आने वाले हैं किस प्रकार के रहते हैं। अगर अर्निंग्स बढ़ती है, प्राइस वहीं पर रहता है, तो पी का जो रेशियो है वो थोड़ा सा गिरना चाहिए, लेकिन अगर निवेशक खरीदते रहेंगे ऐसे ही तो फिर हाई पी पे ही आपको मिलेगा। फिर आईटी Stocks में बढ़िया कंपनियां, आप देखिए बड़ी कंपनियों के साथ तो आप जा नहीं सकते जैसे टीसीएस, इन्फोसिस, क्योंकि वहाँ पे बहुत बड़ा पैसा नहीं बन पाएगा, भले डिविडेंड वगैरह मिलता रहेगा। लेकिन वहीं पे छोटी, जैसे कि एक लार्ज कैप की कंपनियां भी हो सकती हैं, लेकिन छोटी मार्केट कैप की अन्य बड़ी कंपनियों की अपेक्षा, जैसे कि टाटा एलेक्सी हो गई, कोफोर्ज हो गई, परसिस्टेंट हो गई, या फिर और छोटी जाना चाहते हैं तो हैप्पीएस्ट माइंड्स हो गई, लेटेंट व्यू हो गई, या और भी छोटी जाना चाहते हैं तो फिर हमारा कल का वीडियो आप देखिए, हमने कुछ जिक्र किया है। इस तरीके से फिर केमिकल सेक्टर भी चलने वाला है। ये 2025 तक का हम टारगेट रख रहे हैं कि 25 तक आपको क्या करना है, इन कंपनियों में या इन Stocks में पांच जो आपको जो है हमने टंकियाँ दिखा रखी हैं, इनमें आपको प्रत्येक गिरावट में, और गिरावट नहीं भी है तो भी हर महीने खरीदते जाइए, तो धीरे धीरे इनको भरते जाइए। जैसे केमिकल में, केमिकल में बहुत सारी कंपनियां जो आपको सही वैल्यूएशन में कंपनी मिले, चाहे फाइन ऑर्गेनिक्स हो, जुबिलेंट हो, जुबिलेंट इंग्रेविया, छोटी कंपनी में यशो इंडस्ट्रीज हो गई, फिर उससे बड़ी आर्केन केमिकल हो गई, या फिर उससे बड़ी और जाना चाहते हैं जो गिरी पड़ी हो जैसे दीपक नाइट्राइट हो गई। अगर आप लक्ष्मी ऑर्गेनिक के साथ भी जाना चाहते हैं तो भी अच्छी कंपनी है, लेकिन वैल्यूएशन वाइज थोड़ी सी महंगी है क्योंकि अर्निंग्स वगैरह उतनी नहीं हो पा रही है। तो इस तरीके की कंपनियों का चुनाव कर सकते हैं। बैंक्स में जैसे कि आप चाहें तो बड़े बैंक्स तो ऑलरेडी हैं, जैसे H D F C, Kotak, I C I C तो गिरी पड़ी हैं, लेकिन अगर आपको और भी ज़्यादा रिटर्न चाहिए, लगता है कि छोटी बैंक्स जो लिस्ट हो रही हैं, इसी चीज़ का तो फ़ायदा मिलता है इन्वेस्टर्स को, जो आज से 10-15 साल पहले लिस्ट हो रहे थे उस समय उतनी कंपनियां, बहुत ही कम कंपनियां लिस्ट होती थी और लोगों को मालूम भी नहीं पड़ता था। लेकिन आज के समय में बहुत सारे, मतलब बैंक्स का मैं देखता हूँ तो कितनी बैंक्स लिस्ट हुई हैं, स्मॉल फाइनेंस बैंक्स कितनी बढ़िया परफॉर्म कर रही हैं, चार चार पाँच पाँच सालों में चार चार पाँच पाँच गुना रिटर्न्स मिल रहे हैं। उज्जीवन हो गया, इक्विटास हो गया, आपका उत्कर्ष हो गया। इस तरीके से कुछ एनबीएफसी कंपनियां भी बड़ी प्यारी सी हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले डिसाइड करना है कि प्रत्येक सेक्टर में एक एक कंपनी यदि पकड़ते हैं चार पांच Stocks बड़ा पैसा बनाने के लिए, तो अगर पांचों का पैसा एक में डालेंगे तो उसमें चांसेस है कि डूब जाए। डूबने के इन द सेंस के हो सकता है चले ही ना, तो नहीं भी चलेगा तो वो भी एक तरीके का रिस्क है कि अगर आपने मान लीजिए सोचा कि अरे यार एक ही सेक्टर की किसी एक दो कंपनी में डाल के बैठ जाते हैं, देखा जाएगा, तो हो सकता है वो सेक्टर ना चले या ऑलरेडी भाग चुका हो, तो उसमें पैसा आपका वहीं का वहीं रहेगा, तो वो भी बहुत बड़ा रिस्क ही होता है, लॉस ही है, क्योंकि उससे अच्छा तो फिर एफडी में डाल देते तो ही पैसा बन जाता। तो पांच कंपनियां तो एटलीस्ट पकड़िए अगर आप बहुत समझदार हैं, अलग-अलग सेक्टर्स की जो हमने सेक्टर्स बताए हैं और भी सेक्टर्स, तो ये सेक्टर्स जो हमने बताए हैं मुझे ऐसा लगता है कि ये आने वाले समय में काफ़ी समय तक चलेंगे। तो एफ एम सी जी की कोई एक स्टॉक पकड़ के उसमें भरते रहिए धीरे धीरे, जो हमने जिक्र किया, या फिर और भी आपको पता होंगे जो आपको अच्छी लगती हों। एफ एम ई जी कंपनियों को आप भरते रहिए। ये मत देखिए क्या स्टॉक प्राइस है, क्या वैल्यूएशन थोड़ा महंगा है, आपको देखना है कि ये घड़ा भरना है आपको, कितना भर सकते हैं। 2023 चल रहा है, 2024 पूरा चल रहा है, 2025 में आप देखिए कि आप कितना पैसा जोड़ चुके हैं, कितना पैसा भर चुके हैं, कितनी मेहनत करके आप पैसा कमा चुके हैं। ट्रेडिंग वगैरह मत कीजिए, यहाँ पे आप भरते रहिए शेयर्स। शेयर्स भले ही आपका भाव गिरा हुआ, लेकिन शेयर्स तो आपके पास है किसी कंपनी के। तो अक्सर ये होता है कि हो सकता है कि 2025 में 2024 तक सारी समस्याएं हो गई, जो भी झगड़ा वगड़ा होना है थोड़ा शांत हो जाएगा माहौल, या लड़ाई चलती रहेगी तो मार्केट थोड़ा सा समझ गया कि अब ये चलती रहेगी, दुनिया, देश दुनिया में किसी किसी न किसी कंट्री में कुछ आपसी झगड़ा चलता रहेगा तो मार्केट को इतना बड़ा फर्क नहीं पड़ेगा। मार्केट को फर्क क्या पड़ेगा कि भारतवर्ष में ग्रोथ चल रही है तो वहाँ की गवर्नमेंट कौन है, अब जो गवर्नमेंट है किस प्रकार के स्टेप्स ले रही है, किस प्रकार से इन्वेस्टमेंट्स ले रही है, किस प्रकार से सेक्टर्स को तेजी दे रही है, उस हिसाब से पैसा आएगा। यूएस में क्या चल रहा है, कौन राष्ट्रपति बने, वहाँ ब्याज दरों में कटौती हुई कि नहीं हुई, वहाँ क्या पॉलिसीज लाई जा रही हैं, बूस्ट किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, ये सारी चीज़ें मैटर करेंगे। तो ये 2024 तक समस्याएं पिक्चर क्लियर हो जाएगी। तो इस तरीके से 2024 का पूरा साल भरते रहिए। अब आशा है कि आप जो पिछले एक दो साल से, तो इसमें आपने क्वांटिटीज़ इकट्ठी कर ली होंगी। मैं शुरू से ही वीडियो बना रहा हूँ, पिछले लॉकडाउन के पहले से आप देखेंगे तो एक एक शेयर भी यदि जोड़ते ना आप इन तीन सालों में, आप भूल जाते कि बुल रन था, बियर रन था। आप सिर्फ इतना देखते कि एक एक शेयर भी किसी अच्छी कंपनी को जोड़ते तो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी आपके पास होती, इतनी ज़्यादा प्रॉपर्टी बन गई होती, प्रॉपर्टी इन द सेंस कि वैल्यू जो आपने शेयर्स इकट्ठे किए हैं। और जब वो भागेंगे, जब भी भागेंगे, आप ये मत सोचिए कि दो ही साल में आप राजा बन जाएं, तीन ही साल में आप राजा बन जाएं, है ना। नहीं, लोग फिर मेहनत करना बंद कर देंगे कि भैया शेयर मार्केट में तो लोग राजा बन जाते हैं, नौकरी छोड़ो, बिजनेस छोड़ो, चलो इसी में इन्वेस्ट करते हैं। ऐसा नहीं है, जो समझदारी से निवेश करता है वही राजा बनता है। तो क्या करना है, जो भी टंकियां इनको आप भर लीजिए, किसी का इतना भर पाए, किसी का इतना भर पाए, किसी को इतना भर लिया है, किसी को इतना भर लिया, जो भी आपको पसंद हो सेक्टर आप भरते जाइए। इसके बाद यही जो आपने भरा हुआ जो कॉइन्स डाल रहे हैं, कॉइन्स डाल रहे हैं, ये आपके सिल्वर कॉइन गोल्ड कॉइन में तब्दील हो जाएंगे जब भी आपका अच्छा समय आएगा। अब मान लीजिए आप अपने इष्ट देवता से प्रेयर कर रहे हैं कि प्रभु मुझे अमीर बना दीजिए, मुझे शेयर मार्केट से अमीर बना दीजिए। अब शेयर मार्केट में आपने कोई शेयर ही नहीं ले रखा, ले रखा है तो आपने दो चार क्वांटिटी ले रखी है, हज़ार दो हज़ार के शेयर ले रखे हैं, पचास हज़ार के शेयर्स ले रखे हैं, तो ईश्वर आपको दे तो किस माध्यम से दे। कैश जो है चलन बंद हो गया है, नहीं तो हो सकता है ईश्वर आपको देना चाहे तो एक बोरा कहीं ना कहीं आपको रुपया मिल जाता, आहा आप रईस हो गए। लेकिन कोई ना कोई माध्यम से तो देगा। तो आप शेयर्स अच्छे लेके रखेंगे तो वो आपको निसंदेह आपका कोई ना कोई स्टॉक भगा देगा। इन पांच में से जरूरी नहीं है कि पांचों भागें, यानी कि पांच जो विषय हैं, जब आप एग्जाम में बैठते हैं तो ज़रूरी नहीं कि आपके पांचों विषयों में भयानक आपको नंबर मिले। हो सकता है कि एक दो सेक्टर ना चलें, लेकिन हो सकता है कि एक दो विषय में आप इतना ज़्यादा अंक प्राप्त कर ले रहे हैं कि उसी से आप क्वालिफाई हो चुके हैं, आप ज़बरदस्त आपको नौकरी मिल जा रही है, इतना पैसा आपको बन जा रहा है इन्हीं कुछ सेक्टर्स से। तो यही कहूँगा कि आशा है कि आप ये समझ रहे हैं जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं आज देखिए, मैं ये तो नहीं बता रहा हूँ कि भैया वहाँ पे लड़ाई चल रही है, वहाँ पे तोप चल रहा है, वहाँ पे गोला चल रहा है, दुनिया भर की फालतू बातें मैंने नहीं की है। मैंने यही बताया कि आप मार्केट को समझिए कैसा पैसा बनता है, शेयर्स भरते जाइए अच्छी कंपनियों को और चुपचाप बैठे रहिए। जब भी आपका भाग्य खुलेगा, जब भी आपकी किस्मत अच्छी होगी, आप पैसा बना लेंगे। और साथ ही साथ नॉलेज लेते रहिए। तो नॉलेज से भी क्या रहेगा कि एक समय आपको इतना अनुभव आएगा, किसी भी स्टॉक का आप हाथ पकड़ लेंगे, वो छुड़ा नहीं पाएगा, वो आपको दे के ही जाएगा, भैया लो मेरा हाथ छोड़ो। तो 2025 तक का अभी भी देरी नहीं हुई है, लक्ष्य बना लीजिए। नहीं भी पोर्टफोलियो में स्टॉक से अच्छी कंपनियों को लेते रहिए, कौन कंपनी गिर रही कौन नहीं गिर रही, बिजनेस देख के सही वैल्यूएशन वाली कंपनियों की इकट्ठा करते रहिए। हम बहुत सारे पोर्टफोलियोज बनाए हैं, बहुत सारे लोगों के प्रश्न लिए हैं, लेकिन एक बार जब कोई शेयर्स बहुत ज़्यादा पैसे बना देता है, कई गुना हो जाता है, फिर थोड़ा सा हम देखते हैं कि दूसरी जगह अपॉर्चुनिटी देखें। इस समय जब अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रही है कि भैया ये कंपनियां लिस्ट हो रही, वो लिस्ट हो रही है, तो कहाँ ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, तो उस चीज़ पे हम फोकस करते हैं। कल का वीडियो आप हमारा ज़रूर देखिए, कल का हमने एक वीडियो बनाया था, उसमें हमने पूरा पुर्जे पुर्जे को लेकर जानकारी दी है कि स्मॉल कैप्स या माइक्रो कैप्स क्या हैं, किस तरीके से माइक्रो कैप कंपनियों को पहचानते हुए आप इन्वेस्ट करें, उसमें आपका रिस्क होगा, हमारा नहीं है। लेकिन किसी सज्जन ने पूछा था तो हमने जानकारी दी थी, तो जानकारी हम ज़रूर देते हैं। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। 2025 तक का लक्ष्य रखें, आप अच्छा पैसा बना लेंगे। Stocks जो है कुमुलेट करते जाइए। आपके विचारों का, सुझावों का कमेंट बॉक्स में स्वागत रहेगा। Thank you for watching this video friends.